हेलो बच्चों, lopaclasses चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए फिर से एक नया विषय लेकर के आई हूँ। यह एक कविता है और इस कविता को रामधारी सिंह दिनकर जी ने लिखा है और इस कविता का नाम है chand ka jhingola। ପିଲାମାନେ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଥର ଭଳି ଏହିଥର ମଧ୍ୟ ଆମେ ପ୍ରଥମେ କବି ପରିଚୟ ପଢ଼ିବା, ତାପରେ କବିତା ବୃତ୍ତି କରିବା। रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्म 30 सितंबर सन 1908 को सिमरिया घाट, मुंगेर, बिहार में हुआ। छात्रावस्था में ही दिनकर का ओजस्वी कवि रूप सामने आ गया। दिनकर राष्ट्रीय भावधारा के प्रमुख कवि रहे। उन्हें शौर्य और वीरता का कवि माना जाता है। ତ ପିଲାମାନେ, ରାମଧାରୀ ସିଂହ ଦିନକର ଜୀଙ୍କର ଜନ୍ମ ସେପ୍ଟେମ୍ବର ମାସ ତିରିଶ ତାରିଖରେ ଉଣେଇଶହ ଆଠ ମସିହାରେ ସିମରିଆ ଘାଟ, ମୁଙ୍ଗେର, ବିହାରଠାରେ ହୋଇଥିଲା। छात्रावस्था में ही दिनकर का ओजस्वी कवि रूप सामने आ गया। ପିଲାମାନେ, ଓଜସ୍ୱୀ ମାନେ ହେଉଛି ଶକ୍ତିଶାଳୀ। ତ ଦିନକରଜୀଙ୍କର ଛାତ୍ରାବସ୍ଥା ସମୟରେ ହିଁ ଓଜସ୍ୱୀ କବି ରୂପ ମାନେ ଶକ୍ତିଶାଳୀ କବି ରୂପ ସାମ୍ନାକୁ ପଳେଇ ଆସିଥିଲା ଛାତ୍ରାବସ୍ଥାରେ ହିଁ। दिनकर राष्ट्रीय भावधारा के प्रमुख कवि रहे। दिनकर राष्ट्रीय भावधाराର ପ୍ରମୁଖ କବି ଥିଲେ। उन्हें शौर्य और वीरता का कवि माना जाता है। शौर्य ମାନେ ହେଉଛି ଭାବ, ଧର୍ମ और वीरता ମାନେ ହେଉଛି सामर्थ्य। तो उन्हें शौर्य और वीरता का कवि माना जाता है। ତାଙ୍କୁ ଭାବ, ଧର୍ମ, ସାମର୍ଥ୍ୟର କବି ମାନାଯାଏ। दिनकर जी की बहुमुखी प्रतिभा का विस्तार गद्य और पद्य दोनों में हुआ है। उनके काव्य ग्रंथों में प्रमुख हैं रेणुका, हुंकार, रसवंती, कुरुक्षेत्र, रश्मिरथी, उर्वशी, हारे को हरिनाम, बापू, दिल्ली इत्यादि। गद्य ग्रंथों में प्रमुख हैं देश विदेश, मेरी यात्राएं, अर्धनारीश्वर, मिट्टी की ओर, रेती के फूल, संस्कृति के चार अध्याय इत्यादि। दिनकर जी राज्यसभा के सम्मानित सदस्य रहे। भारत सरकार ने उनको पद्म भूषण की उपाधि से अलंकृत किया। उन्हें उर्वशी महाकाव्य के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया।
दिनकर जी की बहुमुखी प्रतिभा का विस्तार गद्य और पद्य दोनों में हुआ है। बहुमुखी का मतलब क्या है? बहुमुखी का मतलब है अनेक विषय या फिर दिशा आदि में प्रयुक्त होने वाली। तो दिनकर जी की बहुमुखी प्रतिभा का विस्तार गद्य और पद्य दोनों में हुआ है। उनके काव्य ग्रंथों में प्रमुख है, तांकर काव्य ग्रंथରେ ପ୍ରମୁଖ ରଚନା ଗୁଡ଼ିକ ହେଲା ରେଣୁକା, ହୁଙ୍କା, ରସବନ୍ତୀ, କୁରୁକ୍ଷେତ୍ର, ରଶ୍ମିରଥୀ, ଉର୍ବଶୀ, ହାରେ କୋ ହରିନାମ, ବାପୁ, ଦିଲ୍ଲୀ ଇତ୍ୟାଦି। ଆଉ ଗଦ୍ୟ ଗ୍ରନ୍ଥରେ ପ୍ରମୁଖ ହେଲା देश विदेश, मेरी यात्राएं, अर्धनारीश्वर, मिट्टी की ओर, रेती के फूल, संस्कृति के चार अध्याय इत्यादि। दिनकर जी राज्यसभा के सम्मानित सदस्य रहे। दिनकर जी राज्यसभाର ସମ୍ମାନିତ ସଦସ୍ୟ ଥିଲେ। ରାଜ୍ୟସଭା ପିଲାମାନେ ତୁମେମାନେ ଜାଣିଛ ତ ସେଇ ରାଜ୍ୟସଭାର ସେ ଜଣେ ସମ୍ମାନିତ ସଦସ୍ୟ ଥିଲେ। ସେଇ ଯୁଗରେ ଯେତେବେଳେ କି ଆମ ଦେଶ ସ୍ୱାଧୀନ ହେଇନଥିଲା। भारत सरकार ने उनको पद्म भूषण की उपाधि से अलंकृत किया। ଆଉ ଭାରତ ସରକାର ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କୁ କେଉଁ ଉପାଧିରେ? ପଦ୍ମଭୂଷଣ ଉପାଧିରେ ଅଳଙ୍କୃତ କରିଥିଲେ। उन्हें उर्वशी का महाकाव्य के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया। ଏବଂ ତାଙ୍କୁ ତାଙ୍କର ଉର୍ବଶୀ ମହାକାବ୍ୟ ପାଇଁ ସେ ଗୋଟେ ମହାକାବ୍ୟ ଲେଖିଥିଲେ, ସେ ତ ବହୁତ ମହାକାବ୍ୟ ଲେଖିଛନ୍ତି, ତା ଭିତରୁ ଉର୍ବଶୀ ମହାକାବ୍ୟ ଯେଉଁଟା ଅଛି ସେ ଉର୍ବଶୀ ମହାକାବ୍ୟ ପାଇଁ ତାଙ୍କୁ କ'ଣ ମିଳିଥିଲା? ଜ୍ଞାନପୀଠ ପୁରସ୍କାର ମିଳିଥିଲା। ତ ତୁମେ ଜାଣିପାରୁଥିବ ସେ କେତେ ସୁନ୍ଦର କବି ଥିଲେ। ସେ ଆମ ହିନ୍ଦୀ ସାହିତ୍ୟ ପାଇଁ ଗୋଟେ ତାରକା ସଦୃଶ ପିଲାମାନେ। ପିଲାମାନେ, Chand ka jhingola ପଢ଼ିବା ପୂର୍ବରୁ ଚାନ୍ଦର ଝିଙ୍ଗୋଲା ମାନେ କ'ଣ ଜାଣିନେବା। ଚାନ୍ଦ ମାନେ ହେଉଛି ଜହ୍ନ ଏବଂ ଝିଙ୍ଗୋଲା ମାନେ ହେଉଛି ସ୍ୱେଟର। ଉଲ୍ରେ ଯେଉଁ ସ୍ୱେଟର ବୁଣାଯାଏନି ସେଇ ସ୍ୱେଟର। Chand ka jhingola, ଜହ୍ନ ପାଇଁ ସ୍ୱେଟର। ତ ଚାଲ ଆରମ୍ଭ କରିବା ତାଙ୍କର ଏହି ସୁନ୍ଦର କବିତା Chand ka jhingola। हठ कर बैठा चांद एक दिन माता से वह बोला, सिलवा दो माँ मुझे ऊन का मोटा एक झिंगोला। सन सन चलती हवा रात भर जाड़े से मरता हूँ, ठिठुर ठिठुर कर किसी तरह यात्रा पूरी करता हूँ। आसमान का सफर और यह मौसम है जाड़े का।
ना हो अगर तो ला दो कुर्ता ही कोई भाड़े का। बच्चे की सुन बात कहा माता ने, अरे सलोने, कुशल करे भगवान लगे मत तुझको जादू टोने। जाड़े की तो बात ठीक है, पर मैं तो डरती हूँ। एक नाप में कभी नहीं तुझको देखा करती हूँ। कभी एक उंगल भर चौड़ा, कभी एक फुट मोटा। बड़ा किस दिन हो जाता है और किस दिन फिर तू छोटा। घटता बढ़ता रोज किसी दिन ऐसा भी करता है। नहीं किसी की आँखों का तो दिखलाई पड़ता है। अब तू ही यह बता नाप तेरे किसी रोज लिवाए। सीधे एक झिंगोला जो हर रोज बदन में आए। बच्चे दिन ब दिन बढ़ते जाते हैं, इसलिए उनकी पोशाक बड़ी साइज की बना ली जाती है। लेकिन चांद घटता घटता अमावस के दिन दिखाई नहीं देता। वह चाहता है कि उसके लिए एक झिंगोला या फिर कुर्ता सिलवा दिया जाए। माँ पूछती है, बेटा किस नाप का बनाया जाए जिसे तू रोज़ रोज़ पहन सके। इसमें एक मजाक और व्यंग्य है, सदा अस्थिर के लिए कुछ नहीं किया जा सकता। तो बच्चों चलो पढ़ते हैं chand ka jhingola. हटकर बैठा चांद एक दिन, माता से वह बोला, सिलवा दो माँ मुझे ऊन का मोटा एक झिंगोला। सिलवा दो माँ मुझे ऊन का मोटा एक झिंगोला। चंदा मामा अपनी माँ से जिद कर रहे हैं, जैसे आप बच्चे अपने माँ से जिद करते हैं उसी तरह कि माँ सिलवा दो मुझे ऊन का एक मोटा सा झिंगोला। हटकर बैठा चांद एक दिन, माता से वह बोला, सिलवा दो माँ मुझे ऊन का मोटा एक झिंगोला। सनसन चलती हवा रात भर जाड़े से मरता हूँ, ठिठुर ठिठुर कर किसी तरह यात्रा पूरी करता हूँ।
चांद अपनी माँ को कहते हैं कि ठंड के मारे मेरे हालत बहुत ख़राब हो जाती है माँ। रात भर ठंडी हवा चलती रहती है। न जाने कैसे मैं अपनी इस यात्रा को पूरी करता हूँ। आपको पता है ना, चंदा मामा रोज़ रात को आते हैं, पूर्व दिशा में निकलते हैं और पश्चिम की ओर चले जाते हैं। रात में तो बहुत ठंड भी होती है और लंबा सफ़र भी होता है। କବି କହୁଛନ୍ତି ଦିନେ ଜହ୍ନ ତା ମା ପାଖରେ ଜିଦ୍ କରୁଛି କି ତା ପାଇଁ ପଶମର ଗୋଟେ ମୋଟା ପୋଷାକ ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ। ଶୀତଦିନ ରାତିରେ ଯେତେବେଳେ ଥଣ୍ଡା ପବନ ଜୋରରେ ବହୁଛି, ତାକୁ ବହୁତ ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛି ଚନ୍ଦା ମାମାକୁ। ଶୀତରେ ଥରି ଥରି ସେ ଯେକୌଣସି ପ୍ରକାରେ ତାର ଯାତ୍ରା ଶେଷ କରୁଛି ଆଉ ବହୁତ କଷ୍ଟ ପାଉଥିବାରୁ ତା ମା ପାଖରେ ସେ ଜିଦ୍ କରୁଛି ଯେ ମା, ମୋ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଉଲ୍ର ସ୍ୱେଟର ସିଲେଇ ଦିଅ, କାହିଁକିନା ମୁଁ ବହୁତ କଷ୍ଟରେ ଏଇ ଯାତ୍ରାଟିକୁ ଅତିକ୍ରମ କରୁଛି। आसमान का सफर और यह मौसम है जाड़े का, ना हो अगर तो ला दो कुर्ता ही कोई भाड़े का, ना हो अगर तो ला दो कुर्ता ही कोई भाड़े का। चंदा मामा अपने माँ से कहते हैं कि तुम्हारे पास न हो तो उनका स्वेटर, तुम न सिल सको तो माँ मुझे भाड़े का ही किराए का ही लाके दे दो, भले ही सर्दियों सर्दियों काम चला लेंगे और फिर लौटा देंगे। ଜହ୍ନ ତା ମାଆକୁ କହୁଛି, ମା, ତୁ ଯଦି ତିଆରି ନ କରିପାରୁଛୁ ତାହେଲେ ଗୋଟିଏ କାମ କର, ଭଡ଼ାରେ ହେଉ ପଛକେ ମୋ ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ସ୍ୱେଟର ଆଣି ଦେ, ମୁଁ ଯେପରି ଶୀତରୁ ରକ୍ଷା ପାଇପାରିବି ଆଉ ଏଇ ଶୀତ ଦିନଟିକୁ ଯେମିତି ସେମିତି କରି ହଉ କାଟିଦେବି। बच्चे की सुन बात कहा माता ने, अरे सलोने, कुशल करे भगवान लगे मत तुझको जादू टोने। जाड़े की तो बात ठीक है पर मैं तो डरती हूँ, एक नाप में कभी नहीं तुझको देखा करती हूँ। कभी एक उंगल भर चौड़ा, कभी एक फुट मोटा, बड़ा किसी दिन हो जाता है और किसी दिन छोटा। तो माँ कहती हैं, मेरे प्यारे सलोने चंदा, भगवान तुझे हमेशा कुशल रखें, तुझे किसी की नज़र न लगे, जादू टोना तुझ पे काम न करे। जाड़े की तो बात ठीक है, मुझे सब समझ में आता है, लेकिन डर तो मुझे इस बात का है कि एक झिंगोले से तेरा काम नहीं चलेगा। मैंने कभी तुझे एक नाप में नहीं देखे। तो माँ की परेशानी भी अपनी जगह बिल्कुल ठीक है ना। कहती हैं कि कभी तू एक उंगल भर चौड़ा और पतला सा छोटा सा उंगली बराबर होता है और कभी एक फुट बड़ा हो जाता है और फिर बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है और फिर गोल मटोल सा हो जाता है। तो माँ भी अपनी जगह ठीक है, माँ की परेशानी भी अपनी जगह बिल्कुल ठीक है। ପିଲାଟିର କଥା ଶୁଣି ମା କହୁଛନ୍ତି, ଆରେ ପୁଅ, ଭଗବାନ କରନ୍ତୁ ଯେପରି କାହାରି ଦୃଷ୍ଟି ତୋ ଉପରେ ନ ପଡ଼ୁ, ତତେ ଯେପରି କେହି ଗୁଣି ଗାରେଡ଼ି ନ କରନ୍ତୁ। ଶୀତଦିନ କଥା ତ ଠିକ୍ ଅଛି, କିନ୍ତୁ ମୋର ଗୋଟିଏ ଚିନ୍ତା, ମୁଁ ତୋତେ କେବେ ହେଲେ ଗୋଟିଏ ଆକାରରେ ଦେଖୁନାହିଁ। କେତେବେଳେ ତୁ ଆଙ୍ଗୁଳିଟିଏ ଚଉଡ଼ା ହୋଇଯାଉଛୁ ତ କେତେବେଳେ ଫୁଟେ ମୋଟା ହୋଇଯାଉଛୁ, କେଉଁଦିନ ବଡ଼ ହୋଇଯାଉଛୁ ତ କେଉଁଦିନ ଛୋଟ ହେଇଯାଉଛୁ। ତ ମୁଁ କେମିତି ତୋର କୋଉ ନାପରେ ସିଲେଇବି କହ ସ୍ୱେଟର? ତୋର ସିନା କୌଣସି ଗୋଟିଏ ମାପ ପାଇଲେ ମୁଁ ସ୍ୱେଟର ତିଆରି କରିବି। घटता बढ़ता रोज किसी दिन ऐसा भी करता है, घटता बढ़ता रोज किसी दिन ऐसा भी करता है। नहीं किसी की आँखों का तो दिखलाई पड़ता है, नहीं किसी की आँखों का तो दिखलाई पड़ता है। अब तू ही यह बता नाप तेरी किसी रोज लिवाएं, अब तू ही यह बता नाप तेरी किसी रोज लिवाएं। सी दें एक झिंगोला जो हर रोज बदन में आए, सी दें एक झिंगोला जो हर रोज बदन में आए। माँ परेशान होकर चाँद से कहते हैं कि किसी किसी दिन तो ऐसा हो जाता है तू दिखाई भी नहीं देता है, गायब हो जाता है। तो कौन सा दिन होता है वो? अमावस्या के दिन चंदा मामा गायब हो जाता है और पूर्णिमा के दिन चंदा मामा गोल मटोल सा हो जाता है। लेकिन माँ की परेशानी क्या है? माँ क्या करे, किस दिन चंदा मामा को ले जाए, क्योंकि हर दिन तो उनका यात्रा करनी ही है, वो तो छुट्टी नहीं कर सकते और हर रोज़ उनका नाप बदल जाता है चंदा मामा का। और उनकी परेशानी है, माँ की परेशानी है किस दिन उनको दर्जी के पास ले जाए, चंदा को किस दिन दर्जी के पास ले जाए, माप दिलाएँ और ऐसा एक झिंगोला सिलवाएँ जो रोज़ उनके बदन में आए। ऐसा तो संभव भी नहीं कि ऐसे एक झिंगोला सिलवाएँ जो हर रोज़ उनके बदन में आए, क्योंकि उनका नाप तो बदलता ही जाता है।
तो माँ क्या करती हैं, माँ कहती हैं चंदा मामा के ऊपर ही डाल देते हैं बात को। अब तो ही यह बता, नाप तेरे किस रोज लिवाएं, सीधे एक झिंगोला जो हर रोज बदन में आए। तो माँ कहते हैं कि मुझे परेशानी है कि तो वहीं के वहीं रहे, तो बच्चे फिर माँ क्या करेगी, इसका क्या उपाय है और माँ को अब क्या करना पड़ेगा। बच्चों माँ माँ को क्या करना पड़ेगा? माँ को चंदा मामा के लिए हर रोज के लिए एक नया झिंगोला सिलवा कर देना पड़ेगा। ठीक है, क्या करना पड़ेगा? माँ को चंदा मामा के लिए हर रोज के लिए एक नया झिंगोला सिलवा कर देना पड़ेगा। एक झिंगोले से काम नहीं चलेगा। ପିଲାମାନେ, ଆଜି ଆମର ଚାନ୍ଦ କା ଝିଙ୍ଗୋଲା କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେଇଗଲା। ଆଗକୁ ଆମେ ଏହାର ଅନୁଶୀଳନୀ କରିବା। ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି ତମମାନଙ୍କୁ ଏହି କ୍ଲାସ୍ଟି ଭଲ ଲାଗିଥିବ। ଯଦି ତୁମକୁ ଏହି କ୍ଲାସ୍ଟି ଭଲ ଲାଗିଥିବ ତାହେଲେ ନିଶ୍ଚିତ ରୂପେ ଲାଇକ୍ କରିବ, ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ଙ୍କ ସହ ସେୟାର କରିବ, ଆଉ ଯଦି ତୁମେ ଚ୍ୟାନେଲରେ ନୂଆ ଅଛ ତାହେଲେ ନିଶ୍ଚିତ ରୂପେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବ, କାହିଁକିନା ଆମର ଆଗକୁ ଏହିଭଳି ଚାପ୍ଟର ୱାଇଜ୍ ପଢ଼ା ହେବ। ତା ସହିତ ତୁମର କେଡି ସାର୍ ଏବଂ ଅନୁଜା ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ମଧ୍ୟ ବହୁତ ଭଲ ପଢ଼ାଉଛନ୍ତି। ତୁମେ ଯଦି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ନ କରିବ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲରେ ସବୁକିଛି କ୍ଲାସ୍କୁ ଆଗକୁ ମିସ୍ କରିବ। ତ ସିଓର ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବ, ମନ ଦେଇକି ପାଠ ପଢ଼ିବ। Have a nice day, take care.